तो यह वाला question देखो प्यारे बची यह जो question है basically theoretical based question है और अगर यह theory based question है तो यहां से तुम देखोगे कि there are four light rod है हमारे पास material based question है और यह light rod A, B और C and D four light rod है एक thread से बदे हुए है और बार मेगनेट is slightly broad near it simple मतलब हर एक simple के पास मतलब को मिला की यह के thread से बदा हुआ है यहां पर magnet है यह अपना rod है और इसके पास अगर मैं एक बार मेगनेट लाता हूँ बार मेगनेट लाता हूँ यह मैंने बार मेगनेट लेके आया नौर्थ पुल और साउथ पुल तो यह जो बार मेगनेट है तो अगर इसके पास लेके आते हो तो तुम देखो इसका behavior कैसा होता है अगर बार मैगनेटिक लेके आते हो तो बैसिकली यह इस कि फिवली रिफल जो एक रोड एक है तो जब Olay Lost होता है और यह मैगनेटिक मटेरियल जो हता यह यह होता है यह मैगनेटिक इन फिर्ट से रिपल होते हैं डाइ मेगनेटिक माटेरियल्स जो होते हैं वो मेगनेटिक फिल्ड से रिपल होते हैं तो दूसरा जो भी इस भी बहुत कम अट्रेक्शन हो रहा है इन्वे अट्रेक्शन तो हो रहा है तो बहुत कम अट्रेक्शन हो रहा है तो ऐसे मेगनेटिक को हम भी जो है वो पैरा मेगनेटिक मेटेरियल बोलते हैं पैरा मेगनेटिक यहां से पैरा मेगनेटिक मेटेरियल होता है यह मतलब प्रपॉइंटी होते हैं तुम्हें याद करना पड़ेगा याद है तो और बहुत ज़्यादा जारा अट्रेक्शन हो रहा है तो बहुत जादा अट्रेक्शन हो रहा है तो उसको हम फेरो मैगनेटिक मैटेरियल बोलते हैं फेरो यहां से यहां से फेरो मेगनेटिक मेटेल्स ऑफ़ते हैं और अगर कुछ नहीं होगा कुछ फरग नहीं पड़ा मेगनेट से उसको unrest Shrimp tähän प्ैक्हिए। इस दे Неbeiterमेर क। पयरा मैगनेटिक श्व lat टो एंटि यहां से सही हो जाता है बागी सारे यहां से गलत हो and thank you, bye-bye, take care